Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए, जिसने भी इस बार UPSC 2023 का prelims का एग्ज़ाम दिया है तो आप सभी जानते ही होंगे कि इस बार 28 मई 2023 का UPSC prelims का सबसे टफेस्ट एग्ज़ाम था। जब से UPSC का एग्ज़ाम हुआ है तब से ही एक ही बात का डिस्कशन चारों तरफ किया जा रहा है, यानी हर जगह UPSC prelims की चर्चाएँ बनी हुई हैं, क्योंकि जो इस एग्ज़ाम का लेवल था वो वाकई ही डिफ़िकल्टी था, चाहे जीएस वन का पेपर हो या फिर जीएस टू यानी CSAT का पेपर हो। कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट जीएस के पेपर में थोड़ा सा अच्छा अटैम्प्ट कर भी पाए, उनमें से कट ऑफ की वजह से शायद वो मार्क ले भी आए, लेकिन CSAT जो है क्वालिफाइंग पेपर है, उसको क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि जो CSAT का पेपर था वो भी बहुत टफ था। क्योंकि देखिए CSAT में आपको छियासठ मार्क्स लाने होते हैं, यानी कि 66 मार्क्स लाने ही होते हैं। अगर आपका एक नंबर भी कम हो रह, रह जाता है, यानी कि एक नंबर या पॉइंट में भी कम रह जाता है, तो फिर आप डिस्क्वालीफाई हो जाते हैं। देखिए, ये पहली बार UPSC के इतिहास में ऐसा हुआ है कि जो इस तरह से पेपर रखा है इन्होंने। तो क्या हुआ है कि इसमें कुछ स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा ही एग्ज़ाम से डिसअपॉइंटेड थे और कुछ बच्चों का तो देखिए लास्ट अटैम्प्ट ही था, तो उनके लिए ये ज़्यादा प्रॉब्लम थी। इसीलिए उन्होंने CSAT के पेपर के खिलाफ सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल में एक पिटीशन दायर की है। ये आपको शायद पता होगा कि सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ये क्या होता है। ये एक ऐसा COURT है कि जो कि रिक्रूटमेंट से रिलेटेड या आप जो भी गवर्नमेंट सर्विस में जाते हो उससे रिलेटेड कुछ भी मैटर्स होते हैं उनके साथ डील करता है। तो उसके रिगार्डिंग जो भी केसेस होते हैं वह ये फाइल किए जाते हैं, मतलब यहाँ पे वो फाइल किए जाते हैं। तो क्या UPSC CSAT के पेपर को लेकर कोई अच्छी खबर आ सकती है या फिर रिजल्ट डिले होगा, या तो वीडियो में ये ये सब हम क्लियर करेंगे। देखिए, तो अब आते हैं अपने टॉपिक पर कि केसेस की किस बारे में, यानी कि किस बेसिस पर इसको फाइल किया है, इसकी डिमांड क्या है। तो सबसे पहले इस पिटीशन को देखते हैं। इसका केस टाइटल है, देखिए ये इसका केस टाइटल है Siddharth Mishra and others V S UPSC. इसका केस टाइटल अगर आपको ये देखनी है तो आप सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल की जो प्रिंसिपल बेंच की वेबसाइट है वहाँ पर भी आप जाकर इस केस की डिटेल्स देख सकते हैं। इस पिटीशन में क्या कहा गया है, क्या डिमांड की गई है, मैं आपको बता देती हूँ। इससे पहले मेरे चैनल को अगर पहली बार आए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि UPSC के सिलेबस में ये मेंशन है कि जो भी पेपर आएगा वो सिलेबस से ही आएगा और वो टेंथ लेवल का मैथ होगा, मतलब कि जो भी बेसिक लेवल का मैथ होता है वो आएगा। ये इसलिए है क्योंकि देखिए जो ह्यूमैनिटी के बच्चे हैं और वो जो इंजीनियर बैकग्राउंड के मैथमेटिक्स के बच्चे आते हैं उनको सेम फुटिंग पर लाने के लिए ऐसा किया गया था। जब 2015 में एग्ज़ाम आया था तब CSAT paper, तब भी इसका बहुत ज़्यादा विरोध हुआ था, क्योंकि देखिए तब भी यह बात बहुत ज़्यादा उठी थी। क्यों? क्योंकि ह्यूमैनिटी के जो बच्चे हैं उनके साथ कहीं ना कहीं ये अन्याय हो जाता है, इनजस्टिस हो जाता है। क्योंकि देखिए यानी कि उनके साथ कोई भी अन्याय ना हो, इसके लिए UPSC ने क्या किया, इस CSAT के पेपर को क्वालिफाइंग बना दिया, यानी कि आपको 33% मार्क्स ही लेकर आने होंगे, यानी 66 मार्क्स पर आप CSAT को क्वालिफाइंग माने जाएंगे। लेकिन अब तक हम देख रहे थे कि कई सालों में जो भी CSAT का लेवल था वो बढ़ता ही जा रहा है, यानी कि जो भी हर बार आता है CSAT का लेवल वो डिफ़िकल्टी होता जा रहा है। लेकिन इस साल तो ये कुछ अलग ही हो गया है। इस साल जो क्वेश्चन है वो आउट ऑफ सिलेबस ही आए हैं। तो इस पिटीशन में यह भी कहा गया है कि जो क्वेश्चन थे उनका डिफ़िकल्टी लेवल कैट के, ये जो कैट एग्ज़ाम होता है, कैट के एग्ज़ाम और आईआईटी जे के एग्ज़ाम के लेवल के थे, यानी कि जो उनमें जो क्वेश्चन ऐसे उनमें पूछे जाते हैं इन एग्ज़ामों में, तो उस टाइप के बिल्कुल उस लेवल के क्वेश्चन थे जो भी उसमें दिए गए थे। तो इनकी डिमांड है कि जो CSAT में क्वालिफाइंग कट ऑफ होती है वो 33% यानी 66 मार्क्स होती है, उनको इस साल घटाकर 46 मार्क्स मतलब 23% कर दिया जाए। और अगर ये नहीं कर सकते हैं, मतलब ये ऑप्शन भी इन्होंने दिया है कि अगर आप ऐसा नहीं कर सकते हो, यानी कि घटाकर 66 मार्क्स से 46 नहीं कर सकते हैं, तो CSAT का एग्ज़ाम उसको रिकंडक्ट किया जाए, यानी कि उसको दोबारा लिया जाए। तो जो CSAT का पेपर इन्होंने डिज़ाइन किया है, जिस तरह से डिज़ाइन किया है, वो बच्चों को किस तरह से किया जाता है कि जो जो जनरल एप्टीट्यूड हो चेक किया जाता है बच्चों का, वो इसलिए डिज़ाइन किया जाता है कि इससे बच्चों का जनरल एप्टीट्यूड जो है वो चेक किया जाए। और सिलेबस में लिखा गया है कि क्लास टेंथ के लेवल का क्वेश्चन होंगे, और जो कि कॉम्प्रेशन, लॉजिकल रीजनिंग ईटीसी जो भी होते हैं टेंथ के लेवल के होंगे। इन्होंने बिल्कुल क्लियरली मेंशन किया है। लेकिन UPSC ने इस तरह के क्वेश्चन पेपर में दिए हैं कि जो बच्चा टेंथ लेवल के मैथ की नॉलेज रखता है वो भी इन क्वेश्चंस को नहीं कर पाएगा और एग्ज़ाम को क्लियर ही नहीं कर पाएगा। तो देखिए, एग्ज़ाम का लेवल कैट और आईआईटी जे के एग्ज़ाम के सिमिलर था, तो जो CSAT का पेपर था आउट ऑफ सिलेबस था। इस टाइप के बच्चे जो हम्बल बैकग्राउंड से और देखिए रूरल एरिया से जो बिलोंग करते हैं, या फिर कोचिंग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, या फिर आर्ट स्ट्रीम के बच्चे होते हैं, इस तरह के बच्चे उनको बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे, यानी कि सॉल्व ही नहीं कर सकते हैं। बिल्कुल आर्ट बैकग्राउंड के बच्चे देखिए आते हैं, वो तो बिल्कुल भी सॉल्व ही नहीं कर सकते। तो इस बार जो 10 क्वेश्चन इन्होंने रखे हैं वो ऐसे हैं जो एनसीईआरटी के जो अलेवन टेल जो अलेवन क्लास की जो मैथमेटिक्स की सिलेबस है उससे उठाकर रखे हैं, यानी कि उनसे क्वेश्चन उन्होंने कैट और आईआईटी जी के, देखिए कुछ क्वेश्चन जो है इनके वो कैट और आईआईटी जेई के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनसे उठाकर रख दिए हैं। तो अब आप ये बताइए कि जो है ये बच्चा टेंथ लेवल का मैथ पढ़कर आया है, वो आईआईटी जेई एडवांस के क्वेश्चंस को कैसे सॉल्व कर सकता है। इसी के ऊपर ये बात की गई है, इसी मुद्दे पर ये बात रखी गई है कि या तो UPSC इस मुद्दे पर ध्यान दे या फिर जो क्वालिफाइंग 33% आपने रखा है उस मार्जिन को आप कम कीजिए।
यानी कि जो भी पासिंग मार्क्स जो रखे हैं 33%, उसको कम करके 23% कर दीजिए। या फिर आप सिलेबस में ये मेंशन कीजिए, या तो आप टॉपिक्स भी जो पूछेंगे, जिससे बच्चे देखिए जिस तरह से आपने एग्जाम दिया है, मतलब क्वेश्चन दिए हैं, उस तरह से आप बिल्कुल मेंशन कर दीजिए, तो बच्चा उसी तरह से पढ़ कर जाएगा फिर तो। तो ये सब चीज़ इसी पिटीशन में सारी बात कही है। तो अब आपको मैंने ये सवाल ज़रूर, अब देखिए आप आपके मन में जो ये सवाल चल रहा होगा कि सारे पिटीशन जो भी है वैलिड पॉइंट्स हैं, वो तो आपको भी पता है, जितना भी जो भी है वो सारा वैलिड है। तो क्या CSAT का एग्ज़ाम दोबारा कंडक्ट किया जा सकता है, या फिर क्या कट ऑफ 33% से घटाकर वो 23% से कम हो जाएगी, या रिजल्ट नहीं आएगा, वो डिले हो जाएगा। देखिए जो एप्लीकेंट थे उनकी तरफ से ये डिमांड की गई थी। ये केस देखिए 9 जून को कैट के सामने केस लगा था, यानी कि उनके सामने पेश हुआ था। उनकी एक डिमांड थी कि यही कि UPSC प्री का रिजल्ट आने वाला है, फिलहाल के लिए इस रिजल्ट पर स्टे लगा दिया जाए, यानी कि रोक लगा दीजिए जब तक कि इस केस की सुनवाई चल रही है, तब तक रिजल्ट ना आए। लेकिन सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल ने यहाँ पे साफ मना कर दिया कि हम UPSC Prelims 2023 का रिजल्ट पर रोक नहीं लगाएंगे, और UPSC को एक नोटिस भी भेज दिया गया है और जो केस है उसको 6 जुलाई के लिए रेफर कर दिया गया है। और 6 जुलाई को अब इसका जो भी होगा 6 जुलाई को होगा। और अब 6 जुलाई को UPSC की तरफ से वकील ट्रिब्यूनल के सामने पेश हो जाएंगे इसके रिगार्डिंग। अब देखिए कई बच्चे ने पीएम को लेटर भी लिखा है, तो देखिए ये सब चीज़ें हो रही हैं। तो आप जानते ही हैं कि इन सब चीज़ों में कितना टाइम लगता है, लेकिन UPSC का रिजल्ट जल्दी ही कुछ दिनों में आ जाएगा, आ सकता है, क्योंकि देखिए उसमें टाइम नहीं लगता है, क्योंकि उसमें कोई मेंस करवाता है। ये देखिए क्या है, UPSC पहले, अ, प्रीलिम्स होता है, फिर मेंस होता है, इसके बाद इनको इंटरव्यू कराना होता है, उसके बाद रिजल्ट होता है। तो एक प्रोसीजर होता है जिसे वो अपने टाइम पे पूरा करते हैं। और अगर आपको इसका मतलब जो आप इसका वेट कर रहे हैं क्या कि इसका क्या आएगा, इसका रिजल्ट कैसे आएगा, या क्या दोबारा होगा एग्ज़ाम, या फिर कट, कट ऑफ कम हो जाएगी, तो देखिए इन सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, वो आपको भी पता है। अगर आपको डाउट है कि एक या मैं एक या दो नंबर से क्लियर नहीं कर पा रहा हूँ, या मेरे एक दो मार्क्स कम बैठ रहे हैं, या फिर मेंस की तैयारी, तो इस वजह से आप है ना, आप अपनी मेंस की तैयारी कीजिए। क्योंकि अगर आपका हो गया, मान लीजिए आपका हो जाता है, एक दो मार्क्स कम होंगे, अगर ये कट ऑफ कम भी हो जाती है तो आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाएगा। तो एक दिन में देखिए आप मेंस की तैयारी करिए अपना, कोई बिल्कुल भी टाइम वेस्ट मत करिए। आप इन दिनों में वेस्ट कर दोगे उसके लिए आपको बहुत ही ज़्यादा गिल्ट रहेगा, क्योंकि ये बेनिफिट आपके लिए ही है, क्योंकि आपकी देखिए मेंस की तैयारी भी साथ में हो जाएगी, तो आपको कोई नुकसान तो है नहीं इसमें। तो आपको क्वेश्चन, कुछ क्वेश्चंस का डाउट है वो भी कर लीजिए। जिनको कुछ क्वेश्चंस का डाउट है, दो चार नंबर कम बैठ रहे हैं उनके या कुछ भी हो रहा है, वो भी तैयारी में अपना लग जाइए आप, फिर भी कीजिए, क्योंकि अगर नहीं हो रहा है तो देखिए आप नेक्स्ट के लिए भी तैयारी अच्छे से आपकी हो भी सकती है। तो इसीलिए, और जिनका देखिए सबसे ज़्यादा दुख है कि जिनका लास्ट अटैम्प्ट था, क्योंकि वो इतने सालों से पढ़ रहे थे, उनकी जीएस की प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा अच्छी थी, लेकिन वो इस बार CSAT की वजह से फेल हो गई। वाकई में ही ये बहुत ज़्यादा गलत बात है। और अगर इन बच्चों का लास्ट अटैम्प्ट नहीं है, देखिए जो बच्चे हैं जिनका लास्ट अटैम्प्ट नहीं है, वो क्या है, वो अपने मेंस की तैयारी कर सकते हैं। और जिनका लास्ट अटैम्प्ट था वो तो देखिए अभी अपने फ्यूचर पे बैठे ही हैं कि फ्यूचर में क्या रिजल्ट आएगा उनका। तो आपको बस यही है कि आप अपने मेंस पे फोकस कीजिए, इसका रिजल्ट जो भी आता है आई होप जो भी हो अच्छा हो, बच्चों के हित में हो, बच्चों के साथ अन्याय ना हो, जो भी हो। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.